हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम डॉक्टर संगीता गुप्ता। आज मैं विभिन्न प्रकार के लार्वा व उनकी संरचना का अध्ययन का सेकंड पार्ट इस वीडियो में लेकर आई हूँ। फर्स्ट वीडियो में phylum Platyhelminthes के लार्वा तक बताया गया था। अब मैं phylum Aschelminthes से आगे बताने जा रही हूँ। phylum Aschelminthes, जिसके अंतर्गत आने वाले जो एनिमल है एस्केरिस, हुकवर्म, फाइलेरिवर्म। एस्केरिस जिसका लार्वा है जुवेनाइल, हुकवर्म जिसका फाइलेरिफॉर्म और फाइलेरियल वर्म जिसका माइक्रोफाइलेरी। नेक्स्ट है phylum एनेलिडा, जिसमें आने वाले एनिमल का नाम है नेरिस और जिसका जो लार्वा होता है वो है ट्रोकोफोर लार्वा। ये लार्वा बहुत ही छोटे आकार का होता है, इसका शरीर पारदर्शी होता है, ये नाशपाती के आकार का होता है और इसके शरीर में कोई भी खंड नहीं होते हैं। एक पूर्ण विकसित ट्रोकोफोर लार्वा में एक सेंसरी एपिकल प्लेट प्रेजेंट होती है जो आपको डायग्राम में दिखाई दे रही होगी। बिल्कुल टिप पर एक सेंसरी एपिकल प्लेट प्रेजेंट है और जिस पर सीलिया का एक गुच्छा पाया जाता है। इस लार्वा में एलिमेंट्री कैनाल कंप्लीट होती है। माउथ के जस्ट नीचे एक जोड़ी प्रोटोनेफ्रिडिया पाए जाते हैं। माउथ के ऊपर प्री ओरल सिलिएटेड बैंड्स व माउथ के नीचे post oral ciliated band present होते हैं। नेक्स्ट है आर्थ्रोपोडा phylum के लार्वा देखते हैं। phylum आर्थ्रोपोडा, इस phylum के एनिमल में डायरेक्ट व इनडायरेक्ट दोनों ही प्रकार का डेवलपमेंट पाया जाता है। आर्थ्रोपोडा के क्रस्टेशियाई जंतुओं में अनेक प्रकार के larval फॉर्म पाए जाते हैं, जैसे नापलियस, मेटानापलियस, जुइया, एलिमा, माइसिस। हम यहाँ पर सभी का स्ट्रक्चर व स्ट्रक्चर से रिलेटेड कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट देखेंगे। आ, सबसे पहले नापलियस होता है, ये मेटानापलियस का डायग्राम है। इससे भी पहले जो होता है वो है नापलियस। ये फर्स्ट larval स्टेज होती है नापलियस और ये नाशपाती के आकार का होता है।
सेगमेंट नहीं पाए जाते इसमें। पानी में तैरने के लिए तीन जोड़ी अनजॉइंटेड अपेंडेजेस प्रेजेंट होते हैं, जिनके नाम है एंटीन्यूल्स, एंटीनी और मैंडिबल्स। सिर भाग में एक मीडियन आइस प्रेजेंट होती है और एलिमेंट्री कैनाल इसमें सीधी होती है। तो नापलियस फर्स्ट larval स्टेज होती है। एंड then second जो larval स्टेज है वो है मेटानाप्लियस, जो आपके सामने दिखाई दे रहा है मेटानाप्लियस लार्वा। इसके शरीर को दो भागों में डिवाइड किया गया है, सिफेलोथोरेक्स और एब्डोमिन। इसकी शरीर में तीन pair, three pair nauplius appendages के अलावा फोर पेयर अवशोषी उपांग भी पाए जाते हैं। थर्ड नंबर पर है जुइया लार्वा। ये सेकंड larval स्टेज होती है। इसका शरीर सिफेलोथोरेक्स, एब्डोमिन वो एक लॉन्ग टेल में विभाजित होता है। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट लार्वा है। इसके शरीर में सबसे फर्स्ट जो पार्ट है उसे हमने सिफेलोथोरेक्स कहा है। सेकंड पार्ट इसका एब्डोमिन है और थर्ड में इसमें एक लास्ट में एक लंबी टेल प्रेजेंट होती है। सिफेलोथोरेक्स पार्ट जो है उसमें हेलमेट के समान कैरापेस से ढका हुआ होता है, जिसमें दो लंबे स्पाइंस प्रेजेंट होते हैं, जिन्हें रोस्ट्रल स्पाइन और डार्सल स्पाइंस कहते हैं। मूवेबल कंपाउंड आइज प्रेजेंट होती है। आइज का आकार काफ़ी बड़ा होता है और इसके जो एब्डोमेन वाला पार्ट है इसमें सिक्स स्पष्ट खंड पाए जाते हैं और एब्डोमेन वाले पार्ट में कोई भी अपेंडेजेस नहीं होते हैं। नेक्स्ट है माइसिस। माइसिस लार्वा जो जिसकी बॉडी होती है बहुत ही नेरो, सकरी होती है इसकी बॉडी, ये थोड़ा सा लंबा दिखाई देता है और माइसिस जो है पीनियस में देखा गया है। शरीर इसका लंबा और सकरा होता है। इसके शरीर को भी हम बॉडी को इसको दो भागों में डिवाइड कर सकते हैं। फर्स्ट है सेफेलोथोरेक्स और एब्डोमिन। सेफेलोथोरेक्स इसका अग्रभाग है और एब्डोमिन इसका पिछले वाला भाग है। इसमें भी कंपाउंड आइज प्रेजेंट होती है। सेफेलोथोरेक्स के आगे एक पॉइंटेड रोस्टम दिखाई दे रहा है आपको, रोस्टम पाया जाता है और इसमें बाईरेमस अपेंडेजेस उपस्थित होते हैं।
नेक्स्ट है मेगालोपा लार्वा। ये क्रेब की लाइफ में जुइया के बाद बनता है। इस लार्वा में सिफेलोथोरेक्स चौड़ा होता है और कोई सेगमेंट नहीं पाए जाते। केरापेस का अग्रभाग नुकीला होता है, जिसमें एक मीडियन स्पाइंस प्रेजेंट होता है। कंपाउंड आइज प्रेजेंट होते हैं। थोरेसिक उपांग वेल डेवलप्ड होते हैं। एब्डोमिन भाग में सिक्स पेयर बायरेमस प्लियोपोड्स प्रेजेंट होते हैं। नेक्स्ट है फाइलोसोमा लार्वा। यह पेलिन्यूरस में पाया जाता है। इसका शरीर काफ़ी बड़ा होता है। बॉडी थोड़ी सी फ्लेटेड चपटी होती है और लीफ लाइक लाइक पत्ती के समान दिखाई देता है ये। इसके शरीर को तीन भागों में डिवाइड कर सकते हैं। फर्स्ट पार्ट है हेड, सेकंड पार्ट थोरेक्स और जो इसका थर्ड पार्ट होगा वो होगा एब्डोमिन। कंपाउंड आइज प्रेजेंट होती है इसमें भी और six pair thoracic appendages present होते हैं। नेक्स्ट है एलिमा लार्वा। इस लार्वा का शरीर पतला और थोड़ा सा सकरा होता है। इसमें भी केरापस प्रेजेंट होता है, केरापेस चौड़ा होता है। इसके अग्र सिरे पर रोस्टम प्रेजेंट होता है, कंपाउंड आइज प्रेजेंट होती है। एब्डोमेन में सिक्स सेगमेंट प्रेजेंट होते हैं। हेड के सभी अपेंडेजेस वेल डेवलप्ड होते हैं, जबकि इसका जो थोरेक्स पार्ट होता है उसमें केवल दो ही उपांग जो होते हैं विकसित होते हैं। सिर वाले पार्ट में six pair appendages well developed होते हैं, जबकि थोरेक्स में दो ही उपांग वेल डेवलप्ड होते हैं, विकसित होते हैं। नेक्स्ट है phylum मोलस्का, जिसके अंतर्गत आने वाले एनिमल सभी सॉफ्ट बॉडी वाले होते हैं और इसके जो प्रमुख लार्वा हैं वो हैं ट्रोकोफोर लार्वा, वेलिजर लार्वा और ग्लूचुडियम लार्वा। ये यूनियो में पाया जाता है। ग्लोचुडियम लार्वा फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं, वेरी स्मॉल साइज के होते हैं। इनके कवच में दो वाल्व होते हैं जो त्रिभुजाकार व पोरस होते हैं।
वाल्व ऊपर की ओर से जुड़े हुए होते हैं और नीचे की ओर से स्वतंत्र होते हैं। दोनों वाल्वों के बीच में एक एडक्टर मसल्स पाई जाती हैं। नेक्स्ट है फाइलम इकाइनोडर्मेटा। इकाइनोडर्मेटा के सारे एनिमल मराइन वाटर में पाए जाते हैं, समुद्रवासी होते हैं। इनका डेवलपमेंट डायरेक्ट व इनडायरेक्ट दोनों ही प्रकार का होता है। इनडायरेक्ट डेवलपमेंट में जल में स्वतंत्र तैरने वाली लार्वल अवस्थाएँ पाई जाती हैं। इकाइनोडर्मेटा लार्वा का सबसे मुख्य लक्षण उसकी बायलेटरल सिमेट्री का होना है, जबकि उनकी एडल्ट स्टेज में रेडियल सिमेट्री पाई जाती है। इकाइनोडर्मेटा के जो लार्वा हैं उसमें सबसे महत्वपूर्ण जो लार्वा होता है वो बाइपिनेरिया लार्वा, जो स्टारफिश में पाया जाता है। ब्रेंक्योलेरिया लार्वा, ये भी स्टारफिश में पाया जाता है। इकाइनस एनिमल जिसमें इकाइनोप्लूटस लार्वा होता है। होलुथुरिया जिसमें आरिकुलेरिया लार्वा होता है और एंटेडान जिसमें डॉलीओलेरिया लार्वा पाया जाता है। इन सभी लार्वा का मैं थोड़ा सा आपको स्ट्रक्चर भी बताने जा रही हूँ कि किस तरह से इसके इम्पोर्टेंट कैरेक्टर होते हैं। सबसे फर्स्ट है जिसे हम कह रहे हैं बाइपिनेरिया लार्वा। इस लार्वा में pre oral ciliated bands present होते हैं जो माउथ के चारों ओर होते हैं। लार्वा के प्रत्येक लेटरल सरफेस पर तीन लेटरल लोब्स पाए जाते हैं। पोस्ट ओरल लूप प्रेजेंट होते हैं इसमें। ये लार्वा जल में स्वतंत्रता पूर्वक तैरता हुआ भोजन करता है और नेक्स्ट लार्वल स्टेज ब्रेंक्योलेरिया में बदल जाता है। ब्रेंक्योलेरिया लार्वा बाइपिनेरिया लार्वा के कुछ दिनों के बाद ब्रेंक्योलेरिया लार्वा चेंज में बदल जाता है ये, और इस पर तीन अतिरिक्त छोटी ब्रेंक्योलर भुजाएँ और एधेसिव संरचना विकसित हो जाती है। लार्वा की ब्रेंक्योलर भुजाएँ जो होती है वो खोखली होती है और जो आरिकुलेरिया लार्वा होता है होलुथुरिया का, इसमें इस लार्वा का जो इम्पोर्टेंट कैरेक्टर है, इसमें कोई भी भुजाएँ नहीं होती है, किंतु सिलिएटेड बैंड्स इसमें उपस्थित होते हैं और इस लार्वा की जो लंबाई होती है वो पॉइंट फाइव से लेकर वन एम एम हो सकती है। ये लार्वा पारदर्शी होता है आरिकुलेरिया लार्वा और पेलेजिक स्वभाव का होता है। इसकी जो आहार नाल होती है थोड़ी सी मुड़ी हुई होती है और स्टमक जो होता है सेक लाइक होता है। यह डाली ओलेरिया लार्वा में परिवर्तित हो जाता है। डाली ओलेरिया लार्वा जो है वो एंटेडान में देखने को मिलता है। यह लार्वा का शरीर अंडाकार होता है और शरीर के अग्रभाग पर एक एपिकल सेंसरी प्लेट प्रेजेंट होती है, जिस पर सीलिया का एक गुच्छा पाया जाता है। शरीर पर चार से पाँच तक सिलिएटेड बैंड्स उपस्थित होते हैं। नेक्स्ट है phylum Hemichordata. Hemichordata के अंतर्गत आने वाला जो एक इम्पॉर्टेंट एनिमल है जिसका नाम है बेलेनोग्लासेस। बेलेनोग्लासेस का जो लार्वा होता है वो होता है टर्नेरिया लार्वा। इस लार्वा के, इस लार्वा को पहले स्टारफिश के लार्वा का समझा जाता था। ऐसा माना जाता था कि स्टारफिश का लार्वा है टर्नेरिया लार्वा, लेकिन बाद में ये बताया गया कि बेलेनोग्लासेस का लार्वा होता है ये। यह लार्वा पारदर्शी और चमकीला होता है। इसका जो साइज होता है वो थ्री एम एम हो सकता है और इसकी वेंट्रल सरफेस पर माउथ प्रेजेंट होता है और इसके पोस्टीरियर एंड पर एनस प्रेजेंट होता है। शरीर की सतह पर दो सिलिएटेड बैंड्स उपस्थित होते हैं। अग्र सिरे पर एपिकल प्लेट उपस्थित होती है और प्लेट पर सेंसरी सीलिया पाए जाते हैं। एक जोड़ी आई स्पॉट्स प्रेजेंट होते हैं इसमें। इस प्रकार आज के इस वीडियो में हमने phylum aschelminthes से लेकर Hemichordata तक सभी larval फॉर्म देख लिए हैं। अब मैं आपसे दो प्रश्न पूछने जा रही हूँ। फर्स्ट क्वेश्चन है, बायपिनेरिया लार्वा किसमें पाया जाता है? Sea urchin, sea lily, sea star या स्टारफिश। और मेरा दूसरा क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन का पहले आंसर बता देती हूँ। बायपिनेरिया लार्वा स्टारफिश में पाया जाता है। ओके, अब मैं आपसे दूसरा क्वेश्चन पूछने जा रही हूँ। आप इसका आंसर सोच लीजिए जल्द से जल्द, उसके बाद मैं आंसर बताने वाली हूँ। सेकंड क्वेश्चन है टर्नेरिया लार्वा। टर्नेरिया लार्वा किसमें पाया जाता है? आपको जल्दी से सोचकर जवाब रखना है आपके पास और चेक करना है कि आपका जवाब सही है या नहीं। टर्नेरिया लार्वा किसमें पाया जाता है? बेलेनोग्लासिस में, साइकान में, प्लूरोब्रेंकिया में या फिर सी एनिमोन में? सोच लिया होगा आपने जवाब। चलो आपका आंसर चेक करते हैं। टर्नेरिया लार्वा बेलेनोग्लासिस में पाया जाता है। इस तरह से आज मैंने आपके लिए पूरे लार्वल फॉर्म का कंप्लीट स्ट्रक्चर और किस एनिमल में ये लार्वा पाए जाते हैं बताया है। UMMEED करती हूँ आप सबको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। ओके, बाय बाय, thanks. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।